Hello everyone, welcome to agroacademy. तो आज के इस वीडियो में आपको हम उन सारे क्वेश्चन का आंसर बताने वाले हैं जो भी हमने 45 क्वेश्चन मेगा क्विज में आपको दिया था, तो उन्हीं का सोल्यूशन इस वीडियो में आपको कराएंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला आपके एफ एस सी एग्जाम के लिए। जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं, जो भी नए नए स्टैटिक्स हैं और कुछ मैंने स्कीम्स के वीडियो लिए थे उनसे क्वेश्चन मैंने उठाए हैं। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। और आपसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं, वीडियो को हमारी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर आपने अभी तक इस क्विज़ को अटैम्प्ट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, फ्री में जाके उसमें रजिस्टर करके अटैम्प्ट कर सकते हैं और अपना स्कोर वगैरह भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं दिया तो प्लीज़ जाके उसको एक बार दीजिए, उसके बाद आप यहाँ पे सोल्यूशन पे आ सकते हैं। ठीक, तो स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन देख लेते हैं क्या बोल रहे हैं। एक सेकेंड, क्या है क्वेश्चन में? Gram Samriddhi Yojana deals with which of the following areas. जो ग्राम समृद्धि योजना है वो कौन से एरियाज़ के लिए डील करती है, ये आपको बताना है। तो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन ये है, यहाँ पे कुछ लोग ग्राम समृद्धि सुनते ही सबसे पहले ग्राम पंचायत ऑप्शन मारेंगे या फिर हाउसिंग वगैरह मारेंगे, लेकिन आंसर है इसका option number D, food processing से ये डील करता है ये स्कीम्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड में क्या बोल रहा है? Collateral free loan under KCC, what is the amount of loan. जो कोलेटरल फ्री लोन होता है केसीसी के अंडर, किसान क्रेडिट कार्ड, ये हमने स्कीम आपको करा दी है, आप जाके वीडियो प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं। तो इसके लिए जो, जो कोलेटरल फ्री लोन है वो कितने का अमाउंट का रहता है, तो 1.6 लाख, ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद question number three, which of the following maximum number of integrated mandis under e NAM. कौन से स्टेट में है ये बताना है कि सबसे ज़्यादा मंडीज़ ई नाम के अंदर कौन से स्टेट में आती है एज पर 2021। तो ये आपका कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में सबसे ज़्यादा इंटीग्रेटेड मंडीज हैं इनाम के अंदर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, world soil day is celebrated on which days. World soil day कौन से डेट को मनाया जाता है? ऑप्शन सी, ऑप्शन डी, पाँच दिसंबर, सबको पता है। अगला क्वेश्चन है पांचवा number, which of the following agriculture commodities export raises maximum revenue. Agriculture commodities में बताना है आपको कौन सी कमोडिटीज़ है जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जो कि रेज करती है, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू वहाँ से मिलता है अगर हम एक्सपोर्ट करते हैं तो। आपके ऑप्शन है marine, basmati rice, wheat, sugar cane, spices. तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैरीन। अगला question six number, under the soil health card schemes soil is tested under twelve parameters, which of the following nutrient is not considered in twelve parameter. तो ये हम जो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम है आप जाके डिटेल में पढ़िए, मैंने वीडियो बना दिया है इस पर। तो ये ट्वेल्व पैरामीटर पे डील करती है, प्राइमरी न्यूट्रिएंट, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट और कुछ आपके फिजिकल पैरामीटर रहते हैं। तो ये कुल मिला जुला के बारह पैरामीटर पे डील करती है और आपको इसमें बताना है कौन सा न्यूट्रिएंट इसमें कंसीडर नहीं होता है।
आपके ऑप्शन है मैग्नीज, बोरान, नाइट्रोजन, आयरन या फिर all of these all consider. तो ये आपके आंसर नंबर ई करेक्ट हो जाएगा, ऑल कंसीडर। ये भी रहता है, ये भी रहता है, ये भी रहता है, ये भी रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number seven, as per the present government press release a farmer will get renewed S S S H C soil health card after every how many years. जो आपका सॉइल हेल्थ कार्ड है, पहले जब ये रिलीज़ हुआ था तो ये तीन सालों के लिए था कि तीन एक साल आपने सॉइल हेल्थ कार्ड बनवा लिया तो आप तीन साल तक उसका इस्तेमाल करके अपने खेत वगैरह में देखभाल कर सकते हैं या फिर अपना न्यूट्रिएंट वगैरह मैनेजमेंट कर सकते हैं। अभी जब सेकेंड इनका एडिशन था तो जब ये रिन्यूड हुआ तो ये दो साल कर दिया गया, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना was launch in which of the following year. तो इसका आपको डेट बताना है, लॉन्च ईयर दो हज़ार सोलह है, करेक्ट आंसर। आगे है question number ten, in which of the following year benefits under schemes PM Kisan has been extended all the farmers. जो पीएम किसान स्कीम थी जो उसमें बेनिफिट्स वगैरह थे वो कौन से ईयर में सभी फार्मर के लिए एक्सटेंड कर दी गई थी। तो पहले तो कुछ लिमिटेड फार्मर के लिए मिलता था, तो अभी ऑल फार्मर्स के लिए कब एक्सटेंड हुआ, दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। उसके बाद आप इसका पीएम किसान लॉन्च डेट वगैरह याद कर सकते हैं, इसके बारे में जो डिटेल रहती है, कितने अमाउंट मिलते हैं, जो अलग-अलग महीने में इंस्टॉलमेंट आती है ना, वो सारे अमाउंट आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है eleven number, if the farmer has six hectare land falls under which category. अगर किसी फार्मर के पास छः हेक्टेयर लैंड है तो कौन सी कैटेगरी में आएगा, ये आपको बताना है। ऑप्शन है आपके marginal farmer, semi medium farmer, medium farmer, small farmer या फिर लार्ज फार्मर। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, medium farmer. तो जो जो अलग-अलग लैंड होल्डिंग है वो नंबर्स आपको पता होना चाहिए अलग-अलग फार्मर के लिए। तो मीडियम की बात करें तो ये आपका फोर टू टेन के बीच में जो रहता है, जितने फार्मर के पास चार से दस एकड़ सॉरी हेक्टर के बीच में जो भी लैंड रहेगा वो मीडियम फार्मर में आता है। मार्जिनल सबसे छोटा होता है जिसके पास लेस देन वन हेक्टर की ज़मीन होती है। उसके बाद स्मॉल फार्मर होता है वन टू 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 हेक्टर, और उसके बाद सेमी मीडियम आता है आपका टू टू फोर, उसके बाद मीडियम फार्मर आता है आपका फोर टू टेन, लार्ज वाले दस के ऊपर, ठीक है, दस के ऊपर जितने भी हैं सब लार्ज में आएंगे। तो ये डाटा आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, who is the father of green revolution. ये सबको पता है, एम एस स्वामीनाथन, जो कि अभी इनकी मृत्यु भी हो चुकी है। तो एग्जामिनर इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बना सकता है, ठीक है। आगे है कि who is the father of golden revolution. तो आपका हनी से रिलेटेड है ये, honey production plus horticulture crop से रिलेटेड।
तो गोल्डन रिवोल्यूशन के अंदर ये दो कैटेगरी आती है, हनी का जो प्रोडक्शन वो बढ़ाया जाए और हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड। ठीक है, तो कौन है इसके फादर? आपके अलग अलग ये ऑप्शन दिए हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट ऑप्शन है आपका के एल चड्ढा जी, गोल्डन रिवोल्यूशन के इंडियन में जो है वो उसके फादर हैं। What is the horticulture, what is the total horticulture production estimate as per the agriculture year 2023? तो कितना प्रोडक्शन है हॉर्टिकल्चर का वो बताना है। तो आपके ऑप्शन है 333 मिलियन टन, तीन सौ पचास दशमलव नौ मिलियन टन, चार सौ पचास दशमलव नौ मिलियन टन और दो सौ पचास दशमलव पाँच। Option number B correct option है आपका तीन सौ पचास दशमलव nine million ton. Top meat producing state कौन सा है ये बताना है आपको। तो यूपी, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में से कौन सा ऑप्शन है? तो ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा option number C, top meat producing state में अभी महाराष्ट्र टॉप पे है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16, प्रधानमंत्री जन धन योजना is the national mission for financial inclusion to ensure access to financial service which was launch in August 2014। ये लॉन्च डेट भी मैंने यहाँ पे डाल दिया। Under the scheme a basic saving bank deposit account can be opened in any bank branch और bank Mitra outlet. What is the accident insurance coverage under the schemes? तो क्वेश्चन थोड़ा सा आपको जानकारी देने के लिए ऊपर दिया हुआ है। मेन क्वेश्चन यहाँ से आपका कि क्या है एक्सीडेंट कवर में कितना मिलता है इस स्कीम के अंडर। तो ऑप्शन है आपके one lakh fifty thousand, one point five lakh, two lakh, two point five lakh. तो हमने जब प्रधानमंत्री जनधन योजना आपका कवर कराया था वीडियो में, तो जब ये स्टार्ट हुआ था तो 1 लाख था, तो उसको बदल के अभी 2 लाख कर दिया गया। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका करेक्ट ऑप्शन है, 2 लाख का एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर इसमें मिलता है। तो इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। आ, आगे है 17, question number 17, what percentage of Dhan Jan Dhan account holder are women. तो जनधन अकाउंट के जो अकाउंट होल्डर्स हैं कितने परसेंट वुमेन हैं वो आपको बताने हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपको करेक्ट हो जाएगा, 55% लगभग इसमें वुमेन है। अगला क्वेश्चन है which state has highest rural population as per the census 2021। कौन सा स्टेट है सबसे ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन है? तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यूपी में है, तो रूरल पॉपुलेशन भी यूपी में रहेगा, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। Question number 19, cashew is a native of, cashew कहाँ का नेटिव है या फिर कहाँ से वो बिलोंग करता है, कहाँ पे उसका उत्पादन शुरू हुआ था? तो option number C correct option, Brazil. अगला क्वेश्चन है 20, total milk producing production in the country during 2021-22 is इतना इतना दो सौ इक्कीस दशमलव जीरो छः million ton. What is the per capita milk availability, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, 444 ग्राम पर डे। ठीक है, पता नहीं मिल भी पा रहा है कि नहीं, इतना तो दिया हुआ है, आधा आधा लीटर कम से कम सबको प्रदान हो।
अगला क्वेश्चन है, livestock plays important role in Indian economy. About 20.5 million people depend upon livestock for their livelihood. Livestock provide livelihood two third of the rural communities. It also employs 8.8% of the population of India. The livestock sector contribute 4.11% in GDP. And आपको बताना है कि टोटल agriculture जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूशन है। आपके ऑप्शन है पच्चीस दशमलव छः, तीस, तैंतीस, इक्कीस दशमलव पाँच और ग्यारह। इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पच्चीस दशमलव छः परसेंट जो है इनका कंट्रीब्यूशन लाइव स्टॉक सेक्टर का किसमें, agriculture के जीडीपी में। Which of the following is not major millet? Option number, question number बाईस में देखिए कौन सा मेजर मिलेट नहीं है आपको बताना है। रागी, फिंगर मिलेट, सा, सामे little millet, great millet, sorghum, pearl millet, bajra या फिर ऑल आर मेजर मिलेट। तो, तो यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number E, all are correct, all are major millet सभी मेजर मिलेट कैटेगरी में आते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। Rainfall recorded more than two point, more than two point five M M is known as. जब रेनफॉल अगर टू पॉइंट फाइव एम एम ज़्यादा होता है तो वो कौन सी कैटेगरी में आता है? Drizzle, heavy rain, rain, rainy days, light rain या फिर नन। तो इसके लिए correct option option number C, rainy days category में वो आता है। Haryana falls in which of the following agroclimatic zone? Agroclimatic zone के अलग अलग आपको कम से कम स्टेट पता होना चाहिए या फिर जोन पता होना चाहिए कौन कौन से जोन के नाम हैं। काफ़ी ज़्यादा मदद आपको मिलने वाली है, मैप वगैरह का जानकारी आपको होना चाहिए। तो हरियाणा कौन से एग्रोक्लाइमेटिक जोन के अंदर आता है? Lower Gangetic, upper Gangetic, middle Gangetic या फिर ट्रांस। तो इसके लिए correct option option number D, trans Gangetic plate के अंदर आता है एग्रोक्लाइमेटिक जोन में। पच्चीस क्या है बोल रहा है, it the progeny of breeder seed maintained by government of India agencies like N S C, S S C, developed by progressive farmers, also known as mother seed. Identify the seed tag colour. तो जो यहाँ पे जो मदर सीड है आपका फाउंडेशन सीड की कैटेगरी में आता है, तो उसी का दूसरा नाम है। तो फाउंडेशन सीड का जो टैग कलर होता है वो वाइट होता है, ये आप याद रखिए। अलग अलग जो रजिस्टर्ड सीड होते हैं, ब्रीडर सीड, न्यूक्लियर सीड वगैरह के आपके टैग कलर आपको पता होना चाहिए कौन से कलर का होता है। तो ये फाउंडेशन कैटेगरी में है क्योंकि मदर सीड है तो इसका कलर जो है वाइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो ट्वेंटी सिक्स में क्या बोल रहे हैं कि central marine fisheries research institute कहाँ पे लोकेटेड है ये आपको बताना है। तो मरीन का अलग है और इनलैंड का अलग है, वो दोनों आपको याद होना चाहिए। मैंने इसमें प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना वाली वीडियो में आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है, प्लेलिस्ट में जाके देखिए जो स्कीम मैंने आपको पढ़ाई हुई है। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है आपका कोची केरला में लोकेटेड है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी सेवन में क्या बोल रहे हैं, which of the following mushroom mostly used for culinary purpose in hotels and restaurants. Culinary purpose यानी आपका थोड़ा बहुत जो डिज़ाइन वगैरह सजा के देते हैं प्लेट वगैरह में, शायद वही होगा। तो कौन सा इसके लिए मशरूम यूज़ करते हैं, कौन सी variety, Guchhi mushroom, winter mushroom, button mushroom, milky mushroom या फिर ऑल ऑफ दीज. तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बटन मशरूम, ठीक है।
आगे है क्या question number 28, which are the following scheme has receive maximum budgetary allocation F Y 23-24। तो कौन से स्कीम को सबसे ज़्यादा बजट एलोकेशन मिला है, सबसे ज़्यादा पैसा वगैरह मिला है 2023-24 के बजट में? तो आपका है कौन सा स्कीम? पीएम किसान, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, मनरेगा योजना, जल जीवन मिशन या फिर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। इसके लिए correct option option number C. ये मनरेगा वाले स्कीम में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। Twenty nine, question number 29, identify the incorrect pair to genetic purity, genetic purity of classes of breed seed, sorry. तो कौन जेनेटिक प्योरिटी बतानी है, अलग अलग जो सीड की क्लासेज हैं कौन सा रॉन्ग पेयर है। तो सर्टिफाइड सीड मैंने अभी कलर कलर के बारे में बात किया, तो जेनेटिक प्योरिटी भी पूछते हैं। सर्टिफाइड सीड कितना रहता है, फाउंडेशन सीड कितना है, ब्रीडर सीड का, रजिस्टर्ड सीड का, या फिर ऑल आर करेक्ट। तो अगर आपको कोई पेयर गलत लग रहा है तो बताइए, नहीं तो ऑल आर करेक्ट होगा, ठीक है। सर्टिफाइड सीड 99% आपका प्योर रहता है, जेनेटिक प्योरिटी उसकी 99% रहती है। फाउंडेशन सीड की 99.5 रहती है, क्योंकि सबसे ये मदर सीड रहता है। और ब्रीडर सीड जो होता है न्यूक्लियर सीड 100% प्योरिटी रहती है इसकी, इसका कोई टैग कलर नहीं होता है न्यूक्लियर सीड का। उसके बाद है रजिस्टर्ड सीड, इसका होता है 99.5 के लगभग, फाउंडेशन और रजिस्टर का सेम रहता है। तो ये आपका करेक्ट इनकरेक्ट हो जाएगा, रॉन्ग पेयर, ये यहाँ पे 99.5 के करीब होता है, ठीक है। आगे है question number 30, world coconut day is observed on which date, कब ऑब्जर्व होता है, इसका करेक्ट ऑप्शन आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो कि 2 सितंबर है, वर्ल्ड कोकोनट डे मनाया जाता है आपका। Question number 31, select the wrong pair with respect to PM Kisan. PM Kisan संबंधी कौन सा जो स्टेटमेंट वो गलत है वो आपको बताना है। Option number A, the scheme was launch on twenty fourth February 2019, क्या ये गलत है? बी है it comes under green box subsidy of W T O. C है PM Kisan is a central sector scheme with 100% funding from the government of India, क्या ये गलत है? Under the scheme an income support 6000 per year in 3 equal instalment will be provided to all land holding farmer and families, क्या ये गलत है? या फिर ऑल आर करेक्ट, ठीक है। अगर आपने पीएम किसान के बारे में अच्छे से पढ़ा होगा तो सारे ऑप्शन जो यहाँ पे करेक्ट आपको दिखेंगे, ऑप्शन नंबर ई जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 32, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना comes under which of the following ministry. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में आती है? Ministry of rural development, ministry of agriculture and farm welfare, ministry of agriculture, ministry of fisheries, animal husbandry and dairy, या फिर नन ऑफ दीज। तो correct option option number D. आप जाके इस, इस वाले स्कीम वाले वीडियो में आप पूरा डिटेल से पढ़ सकते हैं।
आगे क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर क्या पूछ रहे हैं, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो कि एक weather based crop insurance scheme है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो फार्मर्स हैं उनको क्रॉप अफोर्डेबल क्रॉप इंश्योरेंस दिया जाता है against non preventable natural risk. जो भी नॉन प्रिवेंटेबल हैं, मतलब कि जो कि आपके प्राकृतिक आपदाएं हैं, उनकी वजह से अगर आपको क्रॉप लॉस होता है सोइंग से लेकर हार्वेस्टिंग के बीच में इस स्टेज पे, तो इंश्योरेंस स्कीम कर दिया जाता है क्रॉप इंश्योरेंस अफोर्डेबल प्राइस में। तो क्या रहता है, farmer pay a premium for up to two percent for kharif crop, one point five percent for rabi crop and five percent for the horticulture crop, ठीक है। तो यहाँ पूछना कि इसका लॉन्च डेट क्या है वो आपको बताना है। तो ये डाटा इंपॉर्टेंट है, आप याद रख सकते हैं इसको कितना परसेंट रहता है अलग अलग क्रॉप के लिए, अलग अलग सीजन के लिए। तो लॉन्च डेट क्या है इसका, तो अगर आपने वीडियो देखा होगा फसल बीमा योजना वाला जो हमने स्कीम कराया है तो उसमें हमने बताया था 2016 इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे क्या है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन में, the national agriculture market e NAM scheme was launched on fourteen April 2016 to provide farmer with remunerative prices for their produce through a transparent online competitive bidding system. eNAM is implemented by. eNAM के बारे में थोड़ी जानकारी दी हुई है, लॉन्च डेट बताया है उन्होंने इनाम का। उसका पूछ रहे हैं कि इनाम किसके अंडर में इम्प्लीमेंट हुआ है, किसको द्वारा इम्प्लीमेंट किया गया है। आपके ऑप्शन दिए नाबार्ड, F C I, एसफैक, F A O and R B I. तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एसफैक का full form small farmer agri business consortium, ठीक है। नाबार्ड, एफ सी आई वगैरह जानते होंगे आप लोग। आगे है थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, क्या पूछ रहे हैं, spacing for high density planting in mango. Mango की हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए क्या स्पेसिंग रखा जाता है, तो इसके लिए option number C correct option है आपका। अगला क्वेश्चन है thirty six number, which state has the maximum jackfruit production. कौन सा स्टेट है इंडिया में जहाँ पे जो जैकफ्रूट का प्रोडक्शन है, जैकफ्रूट आपका कटहल जो है उसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। तो ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, सॉरी यहाँ पे ए है केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश या फिर उड़ीसा। तो करेक्ट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर ई, उड़ीसा में सबसे ज़्यादा जैकफ्रूट का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। आगे thirty seven number question, the state that has maximum marine production. कौन सा स्टेट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मरीन प्रोडक्शन होता है, इंडिया की बात हो रही है। तो आपके ऑप्शन दिए गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल या फिर नन ऑफ these. तो correct option option number A, Gujarat में सबसे ज़्यादा मरीन प्रोडक्शन होता है अभी के समय पर। थर्टी एट नंबर में लार्जेस्ट एग प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है इंडिया में, तो ऑप्शन है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश या फिर नन ऑफ these. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा Andhra Pradesh, option number B जो कि करेक्ट है। आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा एग प्रोडक्शन होता है आपका। मीट का हमने ऊपर देखा था, मीट के सबसे ज़्यादा कौन सा टॉप में है, अभी महाराष्ट्र है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है thirty nine number, which of the following expenditure is not permissible under KCC. तो केसीसी वाले वीडियो में मैंने इस क्वेश्चन कराया था, कौन सा ऐसा एक्सपेंडिचर, कौन से खर्चे हैं जो कि केसीसी के अंडर वो परमिसिबल नहीं होते हैं। आपके produce market loan, consumption requirement for the farmer household, working capital for farm asset, post harvest expenses या फिर ऑल आर परमिसिबल। तो ये जितने भी अलग अलग खर्चे हैं सभी खर्चे आपके परमिसिबल हैं किसके अंडर, केसीसी के अंडर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है forty number, World Fishery Day is observed on which date. World Fishery Day है कौन से दिन को ऑब्जर्व किया जाता है? तो आपके ऑप्शन है इक्कीस दिसंबर, इक्कीस मई, इक्कीस जनवरी, इक्कीस नवंबर, इक्कीस अगस्त। तो correct option option number D, इक्कीस नवंबर को आपका वर्ल्ड फिशरी डे ऑब्जर्व किया जाता है। अगला है फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन, चार क्वेश्चन और बचे हैं। Budget 2023-2024 is the first budget in Amrit Kaal to work on seven priorities named Saptarishi, which is the not one of them. ठीक है, जो आपका तेईस चौबीस का बजट है वो पहला बजट है जो कि अमृत काल में स्टार्ट हुआ है। तो आगे का जो दो हज़ार मतलब जो मतलब हंड्रेड ईयर होने वाले हैं, पच्चीस साल जो बचे हुए हैं भारत के, सौ साल हो जाएंगे आज़ादी को लेकर, तो ये हमारा अमृत काल चल रहा है ये पच्चीस साल पूरा। तो इसमें सप्तऋषि के नाम का इन्होंने सात प्रायोरिटी रखा है, तो उसमें से पूछ रहे हैं कौन सा नहीं है। ऑप्शन है आपके inclusive development, green growth, youth power, reaching the last mile, women empowerment. तो ये आपके ये सारे ऑप्शन करेक्ट हैं। इंक्लूसिव ग्रोथ इनमें सप्तऋषि के अंडर में आता है, ग्रीन ग्रोथ भी आता है, यूथ पावर भी आता है, रीचिंग लास्ट माइल भी आता है, लेकिन वुमेन एम्पावरमेंट ये सप्तऋषि में इंक्लूड नहीं है। और भी तीन चीज़ें हैं उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं जो कि जब बजट लॉन्च हुआ था उसी टाइम पे इन्होंने अनाउंस किया था। तो ऑप्शन नंबर जो है ई जो है वो सप्तऋषि के अंदर में नहीं आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है forty two number, the government promotes green growth by establishing waste to wealth plant under Gobardhan schemes. How many waste to wealth plant will be establish under the Gobardhan scheme. ठीक है, गोवर्धन स्कीम भी इस अपना ये जब लॉन्च हुआ था बजट उस टाइम पे अनाउंस किया गया था, तो उसमें पूछना है कि कितना waste to wealth plant establish करने को गवर्नमेंट ने बोला है। तो आप ऑप्शन है चार सौ पचास, पाँच सौ पचास, पाँच सौ, छः सौ या फिर ढाई सौ। Correct option option number C, पाँच सौ वेस्ट टू वेल्थ प्लांट हमको लगाने हैं गोवर्धन स्कीम के अंडर। ठीक है, ये स्कीम का वीडियो जल्दी आपको मिल जाएगा चैनल पे, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है forty three number, India is the third largest economy in the world in purchasing power parity terms and fifth largest in market exchange rates. What is the GDP growth forecast for twenty F Y twenty twenty four to be in the range of? तो ये इकोनॉमी के बारे में बताया गया है कि भाई इंडिया थर्ड लार्जेस्ट है इकोनॉमी में पूरे वर्ल्ड में, किसमें, परचेजिंग पावर पैरिटी के रूप में देखेंगे तो, और हम लोग फिफ्थ लार्जेस्ट में आते हैं किसमें, मार्केट एक्सचेंज रेट में। तो इस बार का जो बजट अनाउंस हुआ था फरवरी में, तो उसमें बताया गया था भाई चौबीस का जो हमारा ग्रोथ रहने वाला जीडीपी का, उसका रेंज इन्होंने बताया था, तो उसका आपको बताना है कौन से रेंज में रहने वाला है।
जीडीपी का परसेंटेज। तो आपके ऑप्शन है पाँच से साढ़े छः, छः से छः दशमलव आठ, छः से सात दशमलव पाँच, पाँच दशमलव पाँच से छः। तो इसके लिए correct option option number B छः से छः दशमलव आठ के बीच में, जो कि ये एफ ओ आई का ट्वेंटी फोर का जीडीपी ग्रोथ जो रेंज रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है forty four number, what is the percentage of nitrogen present in urea. Urea में अंदर कितना number number percentage of nitrogen present होता है? तो ऑप्शन है forty four, forty six, forty three, fifty five, sixty percent. तो अलग अलग ऑप्शन है, आपके करेक्ट ऑप्शन आएगा option number B, sorry B जो है आपका करेक्ट ऑप्शन forty six percent nitrogen होता है किसमें, यूरिया में। लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें आप forty five number question, which of the following is called gold urea, urea gold. Option है potash coated urea, neem coated urea, zinc coated urea, sulphur coated urea, none of these. तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, सल्फर कोटेड यूरिया। तो ये पैंतालीस क्वेश्चन मैंने आपको जो दिए थे क्विज़ में, उसका आपको आंसर भी दे दिया मैंने। तो जो लोग अटेम्प्ट नहीं किए जाके एक बार फिर से अटेम्प्ट करके देखिए, क्वेश्चन नोट डाउन कीजिए। आपको इस pdf को डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप pdf को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।